हिंदी साहित्य की यादगारी कहानियों के चैनल में आपका स्वागत है। आज सुनिए हिंदी की सशक्त कथाकार चित्रा मुद्गल जी की लिखी हुई कहानी इस हमाम में। तो शुरू करें कहानी इस हमाम में। आज उसकी घंटी नहीं बजी, ना ही आवाज़ सुनाई दी। रोज़ सुबह दरवाजे के बाहर से उसकी आवाज़ सुनाई पड़ती, बाई कचरा। इसी तर्ज में वो यानी अंजा हमारे लंबे कॉरिडोर से जुड़े हुए हर फ्लैट की घंटी बजाती हुई कचरा शब्द का उच्चारण करती, फिर कचरा लेने उसी फ्लैट के सामने पहुंच जाती जिसकी घंटी उसने सबसे पहले बजाई थी। ऐसा शायद वो सुविधा के लिए करती थी कि तब तक हर फ्लैट का बाशिंदा अपने अपने कचरे का डिब्बा दरवाजे के बाहर रख दे और अंजा को व्यर्थ प्रतीक्षा न करनी पड़े। दस माले की ऊंची इमारत के हर घर से उसे कचरा इकट्ठा करना पड़ता था। लोगों को भी आदत हो गई थी, वे उसकी घंटी पहचानते थे। सुबह दूध वाले की घंटी, पेपर वाले की घंटी और अंजा की। सुबह की व्यस्तता के बावजूद लोग उसकी आवाज़ सुनते ही दरवाज़ा खोल अपने कचरे का डिब्बा बाहर रख देते और बिना अंजा की प्रतीक्षा किए हुए अपने काम में लग जाते। अंजा एक एक का कचरा क्रमशः अपने प्लास्टिक के भारी झाबे में उड़ेलती, खाली डिब्बा यथास्थान रखकर दूसरे फ्लैट के दरवाजे पर पहुंच जाती। बाद में लोग अपना अपना डिब्बा सुविधानुसार उठा लिया करते। शुरू के दिनों में मैं भी ऐसा ही करती थी। ठीक पौने नौ बजे घड़ी देखकर सोमेश दफ्तर के लिए निकल पड़ते। मैं बैग उठाकर उन्हें लिफ्ट तक छोड़ने के लिए दरवाज़ा खोलती तो खाली कचरे का डिब्बा घर की देहरी से सटा रखा होता। शायद ये बात सोमेश कई दिनों से गौर कर रहे थे कि कचरे वाली कचरा तो लेकर चली जाती है, मगर मैं इस बीच खाली डिब्बा ज्यों का त्यों पड़ा रहने देती हूँ। घर से निकलते ही सबसे पहले खाली डिब्बे के दर्शन उन्हें अपशकुन प्रतीत होता। उनके इस वहम से परिचित होते मैंने अपनी आदत बदल ली थी और ऐसी स्थिति में मेरे और अंजा के औपचारिक परिचय ने आत्मीयता की प्रगाढ़ता ग्रहण कर ली थी। अब होता ये था, जैसे उसकी घंटी बजती मैं फ़ौरन अपनी व्यस्तता झटक कर डिब्बा उठा अंजा के सामने पहुंच जाती और उसे तुरंत खाली कर देने के लिए कहती। एक आध रोज़ तो इस परिवर्तन से उसे परेशानी हुई थी। कचरे का झाबा अट्ठावन नंबर वाले फ्लैट के सामने ही वो हमेशा की तरह रखा छोड़ आती थी। पूछे बिना उससे रहा भी नहीं गया था। मुहासे भरे सांवले गालों की उभरी गोलाइयों के बीच कुछ अधिक फटे होंठों में वो अर्थपूर्ण ढंग से मुस्कुराई थी। इधर कचरे का डिब्बा चोरी नहीं होता।
उसके गलत मतलब निकालने पर एकाएक दिमाग भन्ना उठा था। सुबह का वक्त था, संयत होकर जवाब दिया, ये बात नहीं अंजा, असल में साहब को दरवाजे पर पड़ा हुआ खाली कचरे का डिब्बा अपशकुन लगता है, बस इसलिए। क्या? उसका मुंह अचरज से खुल गया। आंखें पटपटा कर बोली, साहब इतना शिखेला पढ़ेला मानुस होकर ये सब बात मानता है क्या? आजकल तो अपन लोग भी ऐसी बात पर विश्वास नहीं करता। फिर क्षण भर निर्विकार भाव से मैंने उसे देखा, फिर खाली डिब्बा लगभग उसके हाथ से झटक कर अपना दरवाज़ा बंद कर लिया। इस प्रश्न का जवाब भी क्या था मेरे पास? जबरन सहेजा हुआ तटस्थ भाव रसोई तक पहुँचते पहुँचते मोम सा पिघलने लगा। एक तरह से मुझे उसका ये कटाक्षपूर्ण प्रश्न अच्छा लगा था, क्योंकि उसके प्रश्न में जिज्ञासा की तीव्रता के अलावा सोमेश के वहमी व्यक्तित्व के प्रति तिरस्कार का भाव भी था। इतना शिखेला पढ़ेला मानुष। अंजा के शब्द व्यस्तता के बावजूद मस्तिष्क के संवेदन तंतुओं में दुबके हथौड़े की धमक से निरंतर बजते रहे। लगा था कभी अंजा को अपने करीब बैठा कर वो सब बता दूं, मैं एक नहीं कई कई वहमों की चोट से छिदी हुई हूँ और शुष्कता की हद तक जीवन मोह से विमुक्त। और जब अंजा की आंखों का प्रतिपल गहरा होता विस्मय एकाएक उपहास बनकर सोमेश के व्यक्तित्व पर गिट्टियां उछालेगा तो शायद मैं एक सुखद राहत महसूस करूंगी। एक मामूली कचरे वाली का उपहास मेरी अपनी टीसों पर ठंडा फहा होगा। ऐसा हो नहीं पाया। उसे अपने करीब फुर्सत से बैठा तो नहीं पाई, बस परस्पर बोलचाल निश्चय ही बढ़ गई। ये भी सोमेश से छिपा नहीं रहा। अपनी नाराज़गी वे दबा नहीं सके। एक रोज झुंझला कर बिफरे, कचरा देने में इतना समय लगता है? ये बात भी मैंने अनसुनी कर दी। मेरी ये ढिठाई उन्हें बेहद नागवार गुजरी। मेरा नहीं तो पास पड़ोस वालों का तो लिहाज करो। सुनकर विद्रोह की एक तड़प सी कौंधी। चीखों का ढका दबा सैलाब फट पड़ने को हुआ, किंतु हमेशा की तरह सब भीतर ही भीतर अंतस की गहराइयों में फूटता रहा, बहता रहा। बहुत पहले अपनी घुटन को अभिव्यक्ति दी थी, चश्मा उतार कर अपनी आंखें दिखाई थी। इन आंखों में देखने की शक्ति है, मस्तिष्क सोचता भी है, हृदय में संवेदनशीलता भी है। सुनकर सोमेश हंस दिए थे। तुम्हारी आंखें सचमुच खूबसूरत हैं देवा, पर देखने के लिए उन्हें चश्मे के सहारे की ज़रूरत है। फिर जो निर्णय लादने का सिलसिला शुरू हुआ, उसने शायद मेरे कंधों की मजबूती पहचान ली थी। शादी के चार साल बाद समीप हुआ था।
मेरी खरीदी हुई स्लेट तथा रंगीन चौकों का डिब्बा न जाने कहाँ पड़ा होगा। सुंदर जिल्द वाली अक्षर ज्ञान की किताबें अपने ऊपर रखी जाने वाली नन्ही कोमल उंगलियों के स्पर्श से वंचित न जाने किस दराज में पड़ी धूल खा रही होंगी। पाँच साल का समीप मेरी कांपती हुई टांगों से लिपटा चीखे मारता रहा। मदर ने अंक में भरकर उसे बहलाते हुए गोद में उठा लिया था और सांत्वना से मेरे कंधे थपथपाते हुए कहा था, कीप पेशेंस। भैया भाभी सोमेश को देखकर लौटे थे। भाभी ने कहा था, उन्हें तो एमए या पीएचडी से नीचे पढ़ी लिखी लड़की चाहिए ही नहीं। कई महीनों तक मुझे देख दाख आने के बावजूद सोमेश के घर वालों ने मेरे संबंध में ब्याह का निर्णय लटकाए रखा था। शादी हो जाने के काफ़ी अरसे बाद मौसी ने बताया था, चश्मे के बावजूद उन्हें इतनी सुंदर लड़की ढूंढे नहीं मिली थी। लड़कियाँ तो बहुत देखी गई थीं, पर सुंदरता, शिक्षा तथा जन्मपत्री का मिलना और बत्तीस गुणों तक मिलना मेरे साथ ही संभव हो पाया था और इसीलिए निर्णय में समय तो ज़रूर लगा, पर हुआ मेरे पक्ष में। उस रोज़ की घटना सालों हो गए, मगर आज भी याद करते हुए सिहरती हूँ। सोमेश दफ्तर से निकल रहे थे और सहसा उनके दरवाजे के बाहर होते ही मुझे याद आया था कि मैं जल्दबाजी में उन्हें रुमाल देना भूल गई हूँ। लपक कर दरवाज़ा खोलकर कॉरिडोर में पहुँची तो पाया कि ये लिफ्ट के सामने खड़े उसके ऊपर आने की प्रतीक्षा कर रहे थे। सुनिए, मैंने रुमाल वाला हाथ आगे बढ़ाकर उन्हें पुकारा तो वे एकाएक मुड़े और तमतमाए से मेरे करीब आकर तकरीबन बाँह से घसीटते हुए भीतर ले गए और इतनी ज़ोर का धक्का मारा कि मेरा पूरा शरीर जड़ से उखड़े पेड़ की तरह ड्राइंग रूम की दीवार से टकरा गया। सुन्न होती देह काले धब्बों से भर गई। आंखों से मैंने उनका चेहरा कोशिश करके देखा था। वे लगभग चीख से रहे थे। आइंदा ऐसी हरकत मत दोहराना, समझी? कितना भी ज़रूरी काम क्यों ना हो, एक बार मैं घर से निकल गया तो समझो निकल गया, पीछे से कभी ना बुलाना, दफ्तर में फ़ोन भले कर देना। उस वक्त अम्मा कुछ दिनों के लिए हमारे साथ थीं। मेरे प्रकृतस्थ होते ही उन्होंने मुझे सोमेश के वहमी प्रकृति पक्ष और उसकी प्रामाणिकता पर लंबा चौड़ा भाषण दे डाला था कि ऐसी टोका टाकी से किस तरह बनते हुए काम बिगड़ जाते हैं। इन सब बातों का तुम्हें ध्यान रखना होगा बहू। सोच विचार कर चलने की हमारी कुल परंपरा है। हम बीस बिसुआ वाले काने कुब्ज जो ठहरे। रूढ़ी और पाखंड के बवंडर में घिरा आहत मन क्षोभ और पीड़ा से छटपटा उठा था। भैया भाभी के प्रति आक्रोश की उभरी चिंगारी शनै शनै जवान आग की शक्ल अख्तियार करती जा रही थी कि तभी अचानक अंजा से भेंट हो गई थी और जानबूझकर मैंने उससे संसर्ग बढ़ाना शुरू कर दिया था ताकि ऊंच नीच की कुलीनता अकुलीनता से प्रभावित रहने वाली सोमेश की भावनाओं का मुंह बिरा सकूं।
एक दोपहर गहरी नींद में घंटी की आवाज़ सुनकर जब मैंने दरवाज़ा खोला तो पाया सामने कचरे वाली अंजा खड़ी है। समझ में नहीं आया इस वक्त वो क्यों कर आ सकती है। उसके असमय आने का प्रयोजन पूछना ही चाहती थी कि तब तक वो साधिकार भीतर दाखिल हो गई। पता नहीं क्यों मुझे उसका आना अच्छा लगा। उससे बैठने के लिए कहकर सोत्साह वॉशबेसिन पर जाकर मुंह हाथ धोने लगी। फिर चाय बनाकर उसे दो कपों में छान एक कप अंजा को थमा उसके निकट आकर बैठ गई। अक्सर जब कभी उसे सुबह फ्रिज का ठंडा पानी पीना होता तो वो मुझसे ही मांगती थी। मैं निसंकोच पानी गिलास में ढाल उसे थमा देती। गिलास में पानी लेते हुए वो संकोच से सिकुड़ उठती, कहती, बाई एक तुम हीच हो जो अपन को बोझ बर्तन में पानी पिलाता है जिसमें तुम खुद पीता है, नहीं तो अपन को तो लोग ऐसी कप में पानी देता है जो कचरे में फेंकने वाला होता है। समझते हैं हम इंसान नहीं मैला हैं, मैला। वो बिना कुछ बोले फ़ौरन चाय सुड़कने में तन्मय हो उठी। उसके द्वारा ही कुछ कहे जाने की प्रतीक्षा करती रही। उसका चिंता मग्न चेहरा काफ़ी उदास लग रहा था। मैंने उसे हमेशा हंसते हुए, मजाक करते हुए देखा है। बल्कि सुबह मुझे उसके रसीले बतकहाव की वजह से ही प्रतीक्षा रहती थी कि भेंट होते ही वो कोई ना कोई टीका टिप्पणी भरी बात करेगी या फिर कुछ फूहड़ किस्म के मजाक जो मुझे वस्तुतः अच्छे लगते थे। हमारे बीच दुबकी बैठी चुप्पी मैंने ही तोड़ी। क्या बात है अंजा, आज तुम बड़ी परेशान नज़र आ रही हो। हाँ वो बाई, मेरे को कुछ रुपया चाहिए था। वो संकोच से सहमती हुई साहस कर बोली, रुपए क्या ज़रूरत आ पड़ी तुम्हें? झोपड़ा लेने का मेरे को। उसकी बात सुनकर मुझे आश्चर्य हुआ। अपनी जिज्ञासा दबा नहीं पाई। घर नहीं है क्या तेरे पास? है पन, कहकर वो अपने मन की दुविधा झेलती कुछ पल मौन हो आई। लेकिन चाय खत्म होते न होते वो अपनी सारी परेशानी ब्यौरेवार बता गई। उसने तथा उसके तीसरे पति ने मिलकर खार झोपड़पट्टी में एक झोपड़ी ली है, जिसके लिए उसे डेढ़ सौ रुपये डिपॉजिट और पंद्रह रुपये चालू भाड़े का जुगाड़ करना था। मैंने देखा घर के विषय में बताते हुए उसका उदास चेहरा खिले फूलों सा निखर आया था। अभी वाला घर में नल भी है, म्यूनिसपैलिटी का संडास भी है। पिच्छू जहाँ हम रहता था ना, वहाँ पानी का बहुत दिक्कत था। बम्बा से पानी भर के लाना पड़ता था और संडास सुनेगा तो तुम हंसेगा, विश्वास ही नहीं करेगा, एकदम सुबह को उठकर सड़क के बाजू में। ऐसी दयनीय स्थिति सुनकर भी मैं अपनी हंसी रोक नहीं सकी थी। जाने के पहले डेढ़ सौ रुपये मैंने उसकी हथेली पर धर दिए थे। अंजा की आंखें अनायास स्नेहिल कृतज्ञता से भीग आई थीं। अचानक झुकी तो उसका हाथ मेरे पैरों पर टिक गया। बाई, आपका जैसा दिल किसी का नहीं देखा अपन।
घर, मुझे अंजा को मनपसंद घर मिल जाने की खुशी हुई थी। अपना ये फ्लैट मुझे कभी घर की तरह नहीं लगा। किसी दौड़ती हुई ट्रेन के स्लीपर कंपार्टमेंट का हिस्सा भर महसूस हुआ, जिसका फर्श दूसरों के घर की छत है और छत किसी और के घर की ज़मीन। दो तीन कहानियाँ लगातार पढ़ गई थी। आंखों में दर्द सा महसूस होने लगा था। पता नहीं चश्मे का नंबर बढ़ गया है या दोपहर भर लगातार पढ़ने का नतीजा था। कहानी की पत्रिका सिरहाने उठाकर रख दी। चश्मा उतारकर दोनों हथेलियों से दुखती आंखों को हल्के हल्के दबाया। एक सुखद राहत से पलकें तंद्रिल हो उठीं। नहीं नहीं, मैं सोना नहीं चाहती। सोमेश महसूस ही नहीं करते कि अब मैं पढ़ते पढ़ते थक गई हूँ, सोते सोते थक गई हूँ, दिन भर टेबल कुर्सियाँ कुशन झाड़ते पोंछते थक गई हूँ, सिर्फ उनकी और उनकी ही बातें सुनते सुनते थक गई हूँ। न किसी के संग उठना बैठना, न कहीं मन मुताबिक आना जाना। आना जाना भी हो तो सोमेश की उपस्थिति का दबाव हर पल किसी पीछा करते व्यक्ति की कड़ी निगरानी के आतंक सा मन को बंधक बनाए रहता। अंजा से मैंने अपने इस उबन का जिक्र किया तो सुझाव देती सी बोली थी, बाई अक्खा दिन काय को घर में पड़ा सड़ता है, दूर किसी ऑफिस वापिस में काम धंधा देख लो ना, साहब जो भी बोलता है तुम गुपचुप काय को मान लेता है, तुम शिखेला पढ़ेला है ना, परवाह मत किया करो, जितना परवाह करेगा ना उतना वो तुमको आंखें दिखाएगा, समझा? फिर बाबा का काम भी तो नहीं है, वो उधर हॉस्टल में और तुम इधर घर में अकेला भूत सरखा। उसकी बातों ने सचमुच घेरे को तोड़ने का विद्रोह पैदा कर दिया था। सोमेश को बिना बताए एक स्कूल में मैंने अध्यापिका के लिए प्रार्थना पत्र भेज दिया। साक्षात्कार का बुलावा आने पर चुपचाप साक्षात्कार भी दे आई। अचानक एक दोपहर मुझे स्कूल के अधिकारियों का पत्र प्राप्त हुआ कि मुझे वहाँ एक हफ्ते के भीतर ज्वाइन कर लेना है। सुबह नाश्ते की टेबल पर सोमेश को जब मैंने खुशखबरी दी तो प्रत्युत्तर में उनका क्षण भर पहले का मीठा स्वर चिड़चिड़ाहट में बदल गया। नौकरी की तुम्हें क्या ज़रूरत आ पड़ी? समीप के चले जाने के बाद मैं दिन भर अकेली पड़ी ऊबती रहती हूँ, बस यही सोचकर आवेदन पत्र भेज दिया था। समय ही काटना है ना, लिख पढ़कर भी तो गुजारा जा सकता है। आखिर कितना? औरतें और भी तो बहुत से काम घरों में करती हैं, तुम उनसे निराली हो? निराली नहीं हूँ, मगर वे बच्चे भी तो पालती हैं। दिवा, उनकी आवाज़ उत्तेजना से कांपने लगी। तुम्हारे वाहियात तर्कों के फेर में मैं नहीं आने वाला। घर में रखकर समीप की ज़िंदगी नहीं बिगाड़नी है मुझे।
मुझे क्यों घर में रख छोड़ा है? मेरे इस दुस्साहस की उन्हें रंज मात्र भी कल्पना नहीं थी। दाढ़ी का ब्रश गुस्से से बेसन पर पटकते हुए वे तौलिया उठा भन्नाते हुए बाथरूम की ओर मुड़ गए। पता नहीं हरामजादी क्या चाहती है। पाँच लाख का फ्लैट है, बच्चा आराम से सिंधिया में पढ़ रहा है, खाम खां आंसू टपकाने की आदत पड़ गई है। वो भी ठीक ऑफिस के लिए तैयार होने के समय ही रेड़ मार कर रख दी। मल्होत्रा वाला अनुबंध आज तय होने से रहा। बाथरूम का दरवाज़ा बंद करने से पहले उन्होंने मुझे आग्नेय नेत्रों से घूरा, फिर आदेश भरे स्वर में बोले, फिजूल के तेवर दिखाने की ज़रूरत नहीं है, उन्हें अभी इसी वक्त पत्र लिखकर मना कर दो ताकि वे किसी और को तुम्हारी जगह नियुक्त कर लें, समझी? क्या मैं मात्र सोमेश की उंगलियों का संकेत भर हूँ? यही और बस इतनी ही मेरी पहचान है और मेरे होने की शर्त? अंजा ने तीसरे आदमी के साथ घर बसाया है। मैं इस कटीली फेंसिंग को सुरक्षा की चार दीवारी का भ्रम बनाए क्यों पेट में निवाले डालने की मजबूरी को जीवन का तालमेल और आपसी समझदारी जैसे अर्थहीन शब्दों की आड़ में जी रही हूँ? अंजा के लिए नहीं, उसका और मेरा समाज, समाज का जीवन दर्शन अलग अलग है। बाथरूम से बाहर आकर सब कुछ पटका पटकी वाले मूड में स्वतः किया गया। मेरे निकाले हुए कपड़े न पहनकर दूसरे निकाल लिए गए। पॉलिश वाले जूतों को परे सरकाकर गंदे सैंडल पहने गए। रुमाल भी दूसरा ढूंढा गया, पर शायद मिला नहीं, अतः रोष में वो भी साथ में नहीं रखा गया। दरवाज़ा इतनी ज़ोर से बंद किया गया कि बड़ी देर तक कानों में एक अजीब सी भन्नाहट गूंजती रही। उठकर दरवाजे तक मैं भी नहीं गई। हमेशा ही समझौते को प्रस्तुत रहने वाली मेरी आदत ने एकाएक रुख पलटा था और इस ढिटाई के लिए मन को पछतावे जैसी भावना ने उद्वेलित भी नहीं किया। बस आक्रोश का ज्वार निरंतर मन को बेधता रहा। कब तक ये सब सहना है? छः सौ रुपये की नौकरी मुझे अपने ढंग से खड़ा तो रहने दे सकती है। फिर घृणा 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 का अविराम बहाव कब से अंतर की अनदेखी गुहाओं में अबाध बहता रहा। मुझे आभास ही नहीं हुआ। एक शख्स के इतने हिस्से कैसे कर दिए जाते हैं? बेटी, बहू, पत्नी, माँ। नारी पैदा होते ही उसे समझाना शुरू कर दिया जाता है कि उम्र के हर टुकड़े को दूसरों की सुविधाओं के अनुकूल आत्मसात करके जीने में ही उसका जीना है। एक निर्धारित स्वीकार। क्यों? आखिर क्यों? तकिया अमीबा की शक्ल में कई जगह से भीग गया। उठकर मैंने दीवारों, दरवाज़ों के उन हिस्सों को बार बार छुआ था, पढ़ा था, जिन पर पिछली क्रिसमस की छुट्टियों में आए हुए समीप ने कहीं ए बी सी डी लिख दी थी तो कहीं सेब का अंडाकार आकार खींचकर ए फॉर एप्पल लिख दिया था, कहीं वन टू थ्री फोर। रात को सोमेश मेहमानों के कमरे में ही सो गए। सुबह पता नहीं कब उठकर चले गए। दो बजे तक नींद ही नहीं आई। उठी, मेडिसिन बॉक्स से कॉम्पोज निकाल कर खाई, तब कहीं जाकर आंख लगी।
किसी भी काम के लिए उठने की इच्छा नहीं हो रही थी, लेकिन कचरे वाली अंजा की घंटी और साथ साथ ऊंची हुई लहकदार आवाज़ ने चुंबक सा खींच लिया। उठकर रसोई में आई तो हाथ यंत्र चालित से फ्रिज पर चले गए। देखा दूध की चारों बोतलें स्टैंड में करीने से लगी हुई हैं। सोमेश ने उठकर ले ली होंगी। मुझे तो पता ही नहीं चला कि कब दूध वाले की घंटी बजी, कब पेपर वाले की। रसोई के प्लेटफॉर्म पर चायदानी तथा एक झूठा कप भी पड़ा दिखा, परंतु मन को ग्लानि नहीं हुई। यह सब मुझे तकलीफ न पहुंचाने की भावना से नहीं किया गया है, बल्कि ये दर्शाने का प्रयास है कि तुम्हारे बगैर भी इस घर में पत्ता खड़क सकता है। तभी मन को मथते तर्क वितर्क को परे झटक मैं कचरे का डिब्बा उठाकर फुर्ती से बाहर आई। बाहर खड़ी वो मेरी प्रतीक्षा कर रही थी। कचरे का डिब्बा जैसे ही मैंने उसकी ओर बढ़ाया, तेज तर्रार अंजा ने किसी अप्रिय घटना की परछाई मेरे आंखों में पढ़ ली। क्या बात है भाई, आंख तो ऐसा सूझेला है जैसे रात को तुम बेवड़ा मार कर सोया हो। मजाक करके वो खुद ही हो हो करके हंसती, परंतु मैं ना हंस सकी। शून्य दृष्टि से उसके कचरे के झाबे को घूरती भर रही। रात साहब से लफड़ा हो गया था क्या? अंजा मेरी खामोशी पर तिक्त होती गंभीर हो आई। हाँ, मैंने संक्षिप्त सा उत्तर दिया। मरद जात, कोई कोई छोड़ के बोलेंगे तो पक्का भड़ुआ होता है। अपन ने हिम्मत छोड़ी कि समझो उसके खीसे में। उसने हिकारत से मुंह बिचकाया। उसकी इस गाली में शायद मिला जुला आक्रोश था। सुनकर मैं अचकचा उठी। उसे शायद इस बात की परवाह नहीं थी कि इस तरह की कड़वाहट हमारे भीतर भी उठती है, परंतु ऐसी अशालीन शब्दाभिव्यक्ति में हम उसे सुनने कहने के आदी नहीं होते। अंजा का आक्रोश पीछे लौटता कहीं अपनी यंत्रणाओं की गलियों में भटकने लगा था। हम तो पहले वाले मर्द को छोड़ा इसलिए अक्खा दिन किटकिट, जितना पगार उठाता था सब दारू में खलास। तीन साल में तीन बच्चा। बहुत मुश्किल से एक गेस्ट हाउस में झाड़ू कचरा उठाने का नौकरी मिला। पगार बोलेंगे तो फकत अस्सी रुपया साला। जब देखो तब भेज देता था गेस्ट हाउस के मेम साहब के पास। अंजा पाँच रुपया उधार मांग कर लाना मेम साहब से। दारू भी मेरे पैसे की पीता और धुत होकर हड्डी भी मेरी तोड़ता। बच्चा लोग दो जून पेट भरने को तरसता। छः साल खड़ूस के संग कैसे निकला बोलने को नहीं सकता। फिर सोचा मर्द के साथ भी तो अपने हाथ का कमा के ही खाना पड़ता है, अकेला ही बच्चा लोग को पालेगा। पन बाई जात बिरादरी वाला अकेला भी तो नहीं रहने देता। कहते कहते अंजा की आंखें पनिया आई। एक दिन हम भट्टी वाला सेठ सद्दू के घर अपना तीनों बच्चा लेकर आ गया। कुछ दिन तलक तो वो हमको बड़ा चाव से रखा, फिर लगा दिया भट्टी के काम में। मैं नौसादर और गुड़ सड़ा के दारू बनाने लगी और वो हरामखोर रात दिन जुआ खेलने को लगा। बात को पता लगा एक रंडीपन रखेली होती उसकी, वहीं अक्खा रात दिन पड़ा रहता। झगड़ा करने से भड़ुआ मेरी पिटाई करता।
कितना दुख रोएगा, सद्दू ने मेरे दोनों छोकरों को दारू पहुंचाने के काम में भिड़ा दिया। एक रोज़ दोनों मोटर का ट्यूब में दारू भरकर अंधेरी स्टेशन का पिच्छू एक होटल में पहुंचाने गया होता, तभी पुलिस का हाथ पड़ गया और वो कुतरा जामीन के वास्ते भी नहीं गया। बच्चा वो भी नहीं। एक दिन अक्खा झोपड़पट्टी पर पुलिस का धाड़ पड़ा, खोद खोद के माल बाहर निकाला, सद्दू को भी पकड़ा। छोटे वाले बच्चे को लेकर मैं कैसा भी बच के भाग निकली। मंगत राम पेट्रोल पंप वाली झोपड़पट्टी में एक रिश्ते की भावज थी, उसी के पास। भावज बड़ा बड़ा बिल्डिंग में कचरे वाली का काम करती थी। मैंने भी पेट पालने के लिए दो चार घर पकड़ लिए। बाद में खबर लगा था सद्दू को साल भर का तड़ी पार मिला है। सहसा बगल वाले फ्लैट का दरवाज़ा खुलने से हमारी बातचीत में व्यवधान पड़ा। अंजा एकाएक खामोश हो गई। फ्लैट के मालिक मिस्टर पंजवानी बाहर निकल रहे थे। अंजा बड़े सहज भाव से चुपचाप अन्य घरों की ओर बढ़ती हुई उनकी घंटी बजाने लगी। मिस्टर पंजवानी ने मेरे करीब ठहर कर मुझसे हेलो की। प्रत्युत्तर में मैंने अपनी अटपटी स्थिति को ढकते हुए मुस्कुराकर उनसे प्रतिप्रश्न किया, बहुत दिनों से आप दिखाई नहीं दिए? जी, मैं करीब तीन महीने से यूरोप की यात्रा पर था। अच्छा, मैंने स्वर में भरसक विस्मय भरकर कहा। वे मुस्कुराते हुए लिफ्ट की तरफ बढ़ गए। उनके जाते ही अंजा दरवाजे से बाहर प्रतीक्षा करते कचरों के डिब्बों की उपेक्षा कर पुनः मेरे करीब आ खड़ी हुई। बाई, उसका स्वर मेरी ओर झुकता हुआ अचानक खुसफुसाहट में बदल गया। बाहर बाहर कहीं नहीं गया था, तीन महीना जेल काट के आया है ये साहब, मालूम है क्या? क्या? उसकी करुण कथा से अभिभूत मेरा हृदय एकाएक किसी सनसनीखेज घटना को जान लेने की तीव्र उत्सुकता में परिवर्तित हो उठा। बहुत बड़ा स्मगलर है ये, पकड़ा गया था, बचा नहीं। तुमको नहीं पता? नहीं, मेरे विस्मय का पारावार नहीं था। बहुत ऊंचा ऊंचा लोग रहता है आपके पड़ोस में। चौंतीस नंबर वाली वो केशव मेम साहब है ना, आपको तो यही पता होगा कि वो नाच वाच सिखाती है, डांस का क्लास चलता है उसका। पर असल में कहते कहते अंजा संकोचवश तनिक ठिठकी। धंधा करती है छोकरियों का, उनके घर का कचरे के साथ बहुत सारा फैमिली प्लानिंग पड़ा रहता है। क्या बोलेगा? छी। घृणा से मुंह बिचका कर उसने जैसे किसी से त्रस्त होकर नाक से कोड़ी। तुम्हें ये बातें कैसे मालूम पड़ जाती हैं? मैंने अचरज से पूछा, जबकि मैं तो पड़ोस में रहती हूँ। तुम भी बाई बुद्धू सरीखी बात करती। कचरा के साथ बहुत सारी बातें ये लोग खुद ही बाहर फेंक देता है। मेरा मन उसकी कुशाग्रता पर हतप्रभ हो उठा। कैसी आत्मविश्वास से पगी औरत है, कितनी तेज बुद्धि, कितने आंधी तूफान झेले, मगर छींच छींच कर भी लड़ाई लड़ रही है।
आज वो घंटी नहीं बजी, ना वो लहकदार आवाज़ ही सुनाई पड़ी जिसकी मुझे बेचैनी से प्रतीक्षा रहती थी। घंटी तो बजी थी और कचरे की पुकार भी आई थी, लेकिन घंटी का अंदाज रोज वाला नहीं था। आवाज़ किसी आदमी की थी। मुझे बेहद आश्चर्य हुआ। कचरे का डिब्बा उठाकर मैं हतोत्साहित सी दरवाज़ा खोलकर खड़ी हो गई। मैंने अंजा की जगह एक बूढ़े को खड़ा पाया। आज अंजा नहीं आई? तबीयत ठीक नहीं है क्या उसकी? मैं अपनी जिज्ञासा कोशिश करके भी नहीं दबा पाई। प्रत्युत्तर में बूढ़े ने बुरा सा मुंह बनाया और कटाक्ष भरे स्वर में बोला, तबीयत क्या बीबी जी, जिसकी एक के साथ नहीं निभी दस के साथ क्या निभेगी? फिर आदमी और जगह बदल लेने से ज़िंदगी थोड़ी बदल जाती है। क्यों, ऐसा क्या हुआ? मैंने आशंका से भरकर पूछा। होना क्या था बीबी जी, रात मियाँ बीबी में खूब झगड़ा हुआ, मरद जात लुगाई की सहन नहीं हुई, हाथ उठ गया सो उठ गया। अंजा ने ताव में कुछ खा पी लिया। वाडिया अस्पताल में पड़ी है, अभी तक होश नहीं आया है। मुझे उसके मर्द ने बदले में काम संभालने के लिए भेजा है। सुनकर मैं अवाक हो उठी हूँ। काम में मन नहीं लग रहा है। दिमाग में निरंतर बूढ़े की आवाज़ गूंज रही है। आदमी और जगह बदल लेने से ज़िंदगी थोड़े बदल जाती है। अभी आप सुन रहे थे चित्रा मुद्गल जी की लिखी हुई कहानी इस हमाम में। ये कहानी 1980 में प्रकाशित हुई थी। कल मिलेंगे फिर किसी उम्दा कहानी के साथ। आपका समय शुभ हो।